हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कविता और मेरे किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हमेशा की तरह फिर से मैं आप लोगों के साथ एक नई स्वादिष्ट और आसान रेसिपी लेकर आई हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को एक छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए देर ना करते हुए आज की मज़ेदार सी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
तो ये बहुत ही टेस्टी उबले हुए आलू का Kaju Masala Namkeen बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल में एक कप इतना गेहूँ का आटा लिया है। ये वही नॉर्मल आटा है जिससे हम रोज़ रोटी वगैरह बनाते हैं। Kaju masala यहाँ पर अच्छे से क्रिस्पी और कुरकुरा बने, इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा सूजी का भी इस्तेमाल किया है। तो लगभग चार चम्मच इतना मैंने यहाँ पर सूजी डाला है। इसी के साथ ही हम क्या करेंगे, इसमें लगभग तीन से चार चम्मच देसी घी डालेंगे। घी की जगह में आप तेल भी डाल सकते हैं, लेकिन घी में ये ज़्यादा खस्ता बनता है, इसलिए हमें यहाँ पर घी का ही इस्तेमाल करना है। मिला देंगे सभी घी को अच्छे से। अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से मसलते हुए सभी आटे में ना घी का मोयन जो है अच्छे से लगाकर तैयार करेंगे। जितना अच्छे से आप मोयन लगाते हैं उतना ही अच्छा आपका ये नमकीन जो है खास्ता बनता है। गर्मी के दिन जो है थोड़े से बड़े होते हैं और इसमें बच्चों को छोटी मोटी भूख तो लगती रहती है। साथ ही चिप्स, कुरकुरे या नमकीन वगैरह खाने की बच्चे हमेशा जिद करते रहते हैं। तो इसलिए आज के इस वीडियो में मैंने बहुत ही आसान तरीके से Kaju Masala Namkeen की रेसिपी जो है आपके लिए लेकर आई हूँ। गेहूँ के आटे का इस्तेमाल करके इतना ज़्यादा खास्ता और क्रिस्पी ये नमकीन बनता है ना कि आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं सभी आटे में हमने मोयन को लगाकर अच्छे से तैयार कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें आधा चम्मच इतना नमक डालेंगे। इसी के साथ ही मैंने यहाँ पर आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच अजवाइन लिया है, इन दोनों को डालेंगे। अजवाइन जो है इस नाश्ते में काफ़ी अच्छा फ्लेवर लेके आता है, इसलिए अजवाइन का इस्तेमाल ज़रूर करें। और अब हम क्या करेंगे, इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो मसालों में मैंने आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच इतना गरम मसाला डाला है। इसी के साथ ही थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे। धनिया पत्ता की जगह में आप खाली कस्तूरी मेथी का इस्तेमाल करके भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पर दो उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को मैंने दो घंटे पहले ही उबाल कर रूम टेम्परेचर पे अच्छे से ठंडा कर लिया था। अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से ना इसे छोटे वाले ग्रेटर से इसे ग्रेट करके आटे में डालेंगे। आप चाहे तो मैश भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इस तरीके से ग्रेट करके डालेंगे तो इसमें गुठलियाँ वगैरह जो है बिल्कुल भी नहीं रहेगी। साथ ही हमारा नाश्ता जो है बहुत ही अच्छे से खास्ता बन के तैयार हो जाएगा। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं सभी आलू को हमने अच्छे से ग्रेट करके आटे में डाल दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसका एक चिकना सा डो जो है बनाकर तैयार करेंगे। ध्यान रखिए शुरू में हम इसमें पानी जो है बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, क्योंकि आलू में काफ़ी सारा मॉइस्चर रहता है ना, तो इसमें आटा जो है आसानी से गूंद के तैयार हो जाएगा। अगर ज़रूरत पड़ी तो हम इसमें सिर्फ दो या तीन चम्मच पानी का इस्तेमाल करेंगे, इससे ज़्यादा हम इसमें पानी ना डालें। नमकीन जो है लंबे समय तक खास्ता रहे, साथ ही बिल्कुल भी ऑयली ना बने, इसलिए हमें यहाँ पर इस डो को ना हल्का सा टाइट लगाना है। जैसे कि हम रोटी या चपाती बनाने के लिए आटा लगाते हैं ना, इससे थोड़ा सा सख्त आटा हम यहाँ पर लगाएंगे। तो देखिए धीरे धीरे हम यहाँ पर इसे मसलते हुए इसका एक डो बनाकर तैयार करेंगे। अभी भी हमने इसमें पानी का इस्तेमाल जो है बिल्कुल भी नहीं किया है।
इस तरीके का ये चटपटा Kaju Masala Namkeen आप एक बार बनाकर पूरे महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। अचानक बच्चों को छोटी मोटी भूख तो सताती ही रहती है, साथ ही घर में कोई मेहमान आए तो उन्हें गर्मा गर्म चाय के साथ भी निकाल कर दे सकते हैं। साथ ही हमने इसे गेहूँ के आटे और आलू से बनाया तो ये काफ़ी हेल्दी भी है। तो देखिए बीच में मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला है, तो लगभग दो चम्मच पानी का इस्तेमाल किया है। अब हम क्या करेंगे, इसका एक चिकना सा डो जो है बनाकर तैयार करेंगे। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर डो जो है बनके रेडी हो चुका है। इस तरीके का हल्का सा सख्त डो जो है हमें तैयार करना है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे कवर करके ना दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि आटा जो है अच्छे से सेट हो जाए, क्योंकि हमने इसमें सूजी डाला है तो सूजी जो है हल्का सा फूल जाता है। इसके बाद हम बाकी की प्रोसेस करेंगे। दस मिनट के बाद फिर से हम आटे को चेक करेंगे तो देखिए डो जो यहाँ पर काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, फिर से इसे मसलते हुए चिकना कर लेंगे और इसके बाद हम तुरंत इसका नाश्ता बनाना शुरू करेंगे। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने प्लेटफॉर्म को अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इस तरीके का बॉल बनाकर इसे प्लेटफॉर्म के ऊपर रख के इसके एक बड़े साइज़ की चपाती जो है बनाकर तैयार करेंगे। नीचे मैंने यहाँ पर थोड़ा सा सूखा आटा इस तरीके से डस्ट किया है ताकि इसमें बिल्कुल भी चिपके ना। जैसे कि हम चपाती वगैरह बेलते हैं ना, सेम ऐसे ही हमें बेलना है, लेकिन चपाती से हमें यहाँ पर थोड़ा सा इसका थिकनेस जो है मोटा रखना है, क्योंकि हम काजू नमक पारा बना रहे हैं ना तो ये खास्ता बने, इसलिए हल्का सा मोटा रहेगा तो इसमें जाली भी अच्छे से पड़ती है। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने रोटी को बनाकर तैयार कर लिया और हल्की सी मोटी रोटी मैंने रखी है। तो अब हम क्या करेंगे, इस काजू नमक पारे को कट करेंगे। कट करने के लिए मैंने यहाँ पर ये दवाई का शीशी का ढक्कन लिया है। जैसे कि हम घर में कोई दवाई लाते हैं ना तो उसका ढक्कन निकाल कर इसे अच्छे से धो लेना है और इसके बाद हमें इसे कट करना है। इस तरीके से ढक्कन को रखेंगे और हल्का सा प्रेस करते हुए हम इसे कट करेंगे। तो देखिए बहुत ही आसानी से काजू नमक पारे जो है कट होके तैयार हो जाते हैं। सेप भी देखिए कितना बढ़िया सेप जो इसमें आता है। आप चाहे तो इसे कट करने के लिए पानी की बोतल का जो ढक्कन होता है ना, जैसे कि हम स्प्राइट वगैरह लाते हैं तो इसका ढक्कन भी घर में पड़े रहते हैं, तो उसका इस्तेमाल करके भी आप आसानी से काजू नमक पारा जो है कट कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पर इस तरीके से हम क्या करेंगे, एक एक करके सभी काजू नमक पारा को अच्छे से कट करके तैयार करेंगे। और लीजिए एक एक करके हमने सभी नमक पारे को अच्छे से कट करके तैयार कर लिया है। तो अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। इसके लिए गैस ऑन करके कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और तेल के गर्म होते हम इसमें सभी नमक पारे को फ्राई होने के लिए डाल देंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से सभी नमक पारे को हमने डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे हल्का हल्का सा ऐसे हिलाएंगे ताकि आपस में बिल्कुल भी चिपके ना। अगर आप इसे गर्म तेल में डालेंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। नाश्ते को तेल में डालने के बाद हमें क्या करना है, गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम के बीच में रखना है और लो फ्लेम पे इसे लगभग सात से आठ मिनट के लिए लगातार चलाते हुए अच्छे से फ्राई करना है। ध्यान रखिए इस काजू नमक पारे को हम हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी फ्राई नहीं करेंगे। अगर आप इसे हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो ये ऊपर से जल्दी जल जाएगा और अंदर से कच्चा रहेगा। इसके कारण बाद में हम जब इसे स्टोर करेंगे तो ये हल्का सा नरम पड़ जाएगा, इसलिए इस बात का हमें ध्यान रखना है। जितना हो सके आप इसे लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे उतना ही आपका नमकीन जो है लंबे समय तक खास्ता बन के रहेगा।
तीन से चार मिनट के बाद आप देख सकते हैं नमक पारे जो है हल्के हल्के फ्राई होना शुरू हो चुके हैं। जैसे जैसे ये फ्राई होते जाएंगे वैसे ही खास्ता बनेंगे, इसलिए हमें गैस की फ्लेम को लो ही रखना है और बीच बीच में हमें इसे ऐसे मिक्स करते रहना है। इससे क्या होता है कि नाश्ता जो है यहाँ पर दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो जाएगा। फ्रेंड्स, हर रोज़ मैं आपके साथ एक नई स्वादिष्ट और आसान रेसिपी लेकर आती हूँ। आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को एक छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि हर रोज़ मैं आपके साथ ऐसी नई नई और आसान रेसिपी जो है लेकर आ सकूँ। सात से आठ मिनट के लगभग हो चुके हैं और आप देख सकते हैं काजू नमक पारे जो है यहाँ पर काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इसे एक मिक्सिंग बाउल में निकालेंगे। इसके बाद इस नमक पारों को और भी चटपटा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा मिक्स मसाला लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें मिक्स मसाला डालेंगे। आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला और नमक तीनों को हमने अच्छे से मिक्स करके डाला। इससे ये नाश्ता जो है और भी चटपटा बन के तैयार हो जाता है। तो देखिए सभी नमक पारों के ऊपर मैंने मसालों को अच्छे से लगाकर तैयार कर लिया है। तो अब हम इसे सर्विंग बाउल में निकालेंगे। उबले हुए आलू और गेहूं के आटे का इतना खास्ता क्रिस्पी नमकीन अगर आप घर में बनाते हैं तो सभी आपकी तारीफ़ करेंगे। ठंडा होने के बाद किसी भी एयर टाइट डिब्बे में आप इसे बंद करके पूरे महीने तक खा सकते हैं। चाय के साथ खाओ चाहे सफ़र में लेके जाओ, ये नमकीन जो है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। तो आप भी इस तरीके से गेहूं के आटे और आलू से बना चटपटा Kaju Masala Namkeen जो है घर पे ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है कि आपको आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे कल ऐसी ही नई आसान और healthy recipe के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।